हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ idli sambar और चटनी नारियल की। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ली है तूर दाल, जिसको अरहर दाल बोलते हैं। इसको अच्छे से वॉश करके मैंने यहाँ पे गर्म पानी में इसको भिगा लिया है। इसको 1 घंटा मैं छोड़ लूँगी। और यहाँ पे ली है इमली, इसको भी मैं 1 घंटा गर्म पानी में भिगा के छोड़ दूँगी। अब मैंने यहाँ पे लिए सारी वेजिटेबल्स, आपके पास जो भी हो आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास था कद्दू, गाजर, टमाटर, बीन्स और प्याज। मैं यही सांभर में यूज़ करूँगी। अब 1 घंटा हो गया है, दाल अच्छे से भीग चुकी थी। मैं एक कुकर में इस दाल को डाल रही हूँ, तूर दाल को, और मैं डालूँगी सारी वेजीज। इनको अच्छे से पहले भून लूँगी। और अब इसमें डलेगा नमक और थोड़ा हल्दी पाउडर। इसमें मैंने 2 ग्लास पानी ऐड किया है। अब इसको एक सीटी लगा लेंगे। इसमें वेजीज अच्छे से कुक हो जाएंगी और दाल भी। तो चलिए अब बनाते हैं इडली के लिए। मैं यहाँ पे आज रवा इडली बना रही हूँ। इसके लिए मैंने एक पैन में घी ऐड किया है, उसमें मैं डाल रही हूँ राई और यहाँ पे डाल रही हूँ चना दाल और काजू के छोटे छोटे पीसेस करके मैंने डाले हैं। और यहाँ पे कटी हुई हरी मिर्च, अदरक कटा हुआ और जाएगा कड़ी पत्ता। इसको अच्छे से पहले मैं रोस्ट कर लूँगी घी में। उसके बाद आएगा एक यहाँ पे मैंने बाउल लिया है सूजी, इसको अच्छे से मैं रोस्ट कर लूँगी। इसकी घी की कोटिंग जब तक सूजी में अच्छे से ना हो इसको तब तक रोस्ट करिएगा। 2-3 मिनट में ये हो जाएगी। इसको धीमी आंच पर रख के ऐसे रोस्ट करिएगा। अब देखिए 5 मिनट हो गए हैं इसको मेरे को रोस्ट करते हुए धीमी आंच पे। अब मैं इसको एक बाउल में ठंडा होने थोड़ी देर रख दूंगी। अब चलिए हम बना लेते हैं नारियल की चटनी। इसके लिए मैंने नारियल लिया है यहाँ पे, इसको पीसेस में कट कर लिया है और मैंने डाली है यहाँ पे मूंगफली और डालूंगी पुदीना के पत्ते और अब डाला है नमक, थोड़ा ज़ीरा थोड़ा मैंने यहाँ पे पानी ऐड किया है और जाएगी 4 हरी मिर्च। अब इसको मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी एक स्मूथ पेस्ट में। देखिए हमारी कोकोनट की चटनी बनके रेडी है। मैं सबसे लास्ट में इसमें ऐड कर रही हूँ नींबू खट्टेपन के लिए। तो चलिए अब बना लेते हैं इसका तड़का। तड़के के लिए मैंने यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ किया है, उसमें डाली है राई और कड़ी पत्ता और लाल सूखी मिर्च। अब ये चटनी में हम तड़का लगा लेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इससे चटनी में। अब मैं इसको थोड़ी देर सेट होने फ्रिज में रख दूंगी। तब तक हम बना लेते हैं सांभर। अब देखिए अच्छे से कुक हो चुकी है। मैं इसको अब अच्छे से मैश कर लूँगी। अब यहाँ पे जो हमने इमली भी भिगाई थी गर्म पानी में, वो भी तैयार है। हम इसको यूज़ करेंगे सांभर में। इसका मैं स्मूथ सा पेस्ट जो है वो निकाल लूँगी। इसको इस तरीके से छान लूँगी इमली को, इसका ताकि पल्प अलग हो जाए। ये आप देख सकते हैं इसका पल्प स्मूथ सा अलग हो गया है। इसको अभी हम सांभर में यूज़ करेंगे। और मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, से इसका रंग भी बहुत अच्छा आएगा। और डाला है सांभर मसाला 1 स्पून, और डलेगा इमली का पल्प जो अभी हमने छाना हुआ था। इसको अच्छे से एक उबाल आने देंगे। गैस मैंने यहाँ पे हाई ही रखी है। इसको अच्छे से मिला लेंगे मसालों को, एक उबाल आने देंगे। उसके बाद हमारा ये तैयार है। फिर इसमें लगाना रहेगा बस एक तड़का। बनाते हैं इडली। इसके लिए जो हमने मिक्सचर ठंडा होने रखा था वो ठंडा हो गया है। अब मैं यहाँ पे एक बाउल यहाँ पे डाल रही हूँ दही। दही मैं यहाँ पे 2 बाउल यूज़ करूँगी, पहले मैं एक बाउल ही यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें मैं डालूँगी बेकिंग सोडा, आधा स्पून से भी कम मैंने यहाँ पे बेकिंग सोडा डाला है, और डाला है स्वाद अनुसार नमक। अब इसको अच्छे से मिक्सचर में मिक्स कर लूँगी और बाकी का जो एक बाउल और दही बचा था वो भी इसमें ऐड करके स्मूथ सा बैटर तैयार कर लूँगी इडली का। इसके तुरंत बाद ही हमको इसको स्टीम करने रखना होगा, तो ये प्रोसेस हमको जल्दी जल्दी ही करनी पड़ेगी। यहाँ पे मैंने इडली मेकर को के स्टैंड को ग्रीस कर लिया है ऑयल से, ये देखिए इस तरीके से। और हम अब यहाँ पे इडली का बैटर इसमें रखेंगे।
फुल नहीं भरना है क्योंकि इडली फिर फूलती भी है, तो मैं इस तरीके से इसको भर रही हूँ। अब हम इसको स्टीम करने रख देंगे मीडियम फ्लेम में 15 मिनट के लिए। यहाँ पे मैंने पानी पहले से ही गर्म करने रखा था। जब तक हमारी इडली बनती है तब तक लगा लेते हैं सांभर में तड़का। इसके लिए मैंने यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ किया है, उसमें डालूंगी राई, कड़ी पत्ता, सूखी लाल मिर्च और थोड़ी सी हींग। हमारा सांभर भी बनके रेडी है। अब हम इडली चेक कर लेते हैं। आफ्टर 20 मिनट्स मैंने यहाँ पे इडली चेक की है। आप चाहें तो एक इस तरीके की टूथपिक मैंने यहाँ पे ली है। अगर यहाँ पे ये पूरी क्लीन आए तो इसका मतलब इडली हमारी अच्छे से कुक हो गई है। यहाँ पे मेरी इडली अच्छे से कुक हो गई है। मैंने फ्लेम बंद कर लिया है। बस 2-3 मिनट के लिए मैं इसको अच्छे से ढक के रख लूँगी। यहाँ पे मैंने अब ये निकाल ली है। इडली हमारे अच्छे से बन के रेडी है। ये आप देख सकते हैं कितनी फ्लफी लग रही है। देखिए कितनी स्मूथली निकल भी रही है। चलिए अब हम लगा लेते हैं हमारी साउथ इंडियन थाली। सबसे पहले मैं यहाँ पे रख रही हूँ सांभर। अब आएगी हमारी चटनी नारियल वाली और हमारी रवा इडली यानी कि सूजी की फ्लफी फ्लफी इडली। गाइस सच में ट्रस्ट करिए, ये इडली बहुत टेस्टी बनी थी। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा सूजी वाली इडली। तो चलिए मैं तो चलिए अपनी साउथ इंडियन थाली इंजॉय करने। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.